नमस्कार, City Post live के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्युष। आपको पता है कि बिहार के राजनीतिक गलियारे में काफी बवाल मचा हुआ है। उपेन्द्र कुशवाहा और नीतीश कुमार के बीच नीच पॉलिटिक्स को लेकर तो घमासान मचा ही हुआ है। अब ये घमासान बीजेपी और उपेन्द्र कुशवाहा के बीच शिफ्ट हो गया है। उपेन्द्र कुशवाहा ने दिल्ली जाने से पहले एक ट्वीट किया कि मैं आज दिल्ली जा रहा हूं, अमित शाह से मिलकर सीटों पर बातचीत करूंगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि अमित शाह उनसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, क्योंकि सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है, अमित शाह का बहुत टाइट शेड्यूल है। आज चुनावी कार्यक्रम में काफ़ी व्यस्त हैं, दिल्ली में हैं भी नहीं और शाम को दिल्ली लौटेंगे। तो सवाल ये उठता है कि क्या दिन भर के चुनावी कार्यक्रम में भाग लेने के बाद दिल्ली लौटते हैं अमित शाह तो उपेन्द्र कुशवाहा के लिए समय निकालेंगे, उनको समय देंगे? अगर बीजेपी वाकई चाहती है कि उपेन्द्र कुशवाहा बने रहें एनडीए के साथ तो जरूर समय निकालेंगे, क्योंकि रालोसपा के जो प्रभारी हैं और बिहार प्रदेश के बड़े नेता हैं, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं नागमणि, उन्होंने अल्टीमेटम दे दिया है बीजेपी को और कहा है कि बीजेपी आज और कल तक सीटों की संख्या क्लियर करे, नहीं तो रालोसपा 17 तारीख की पटना में होने वाली पार्टी की बैठक में अपना बड़ा फैसला सुना देगी, यानी बहुत बड़ा धमाका कर देगी। उन्होंने इसी शब्द का इस्तेमाल किया कि अगर बीजेपी ने दो दिन के अंदर फैसला नहीं लिया सीटों को लेकर तो रालोसपा बहुत बड़ा धमाका करने वाली है। उन्होंने यहां तक कह दिया कि बीजेपी के नेता जिस तरह से नज़रअंदाज कर रहे हैं उपेन्द्र कुशवाहा को, बीजेपी का फ्यूचर बिल्कुल डार्क है, बीजेपी की मिट्टी पलीद हो जाएगी बिहार में। तो जिस तरह से उपेन्द्र कुशवाहा लगातार बीजेपी नेताओं समेत सहयोगी दलों के नेताओं पर निशाना साध रहे हैं और इस बार जिस तरह से उनके पार्टी के बड़े नेता नागमणि ने दो दिनों का अल्टीमेटम दे दिया है, तो बहुत बड़ी नाजुक स्थिति हो गई है। अगर आज अमित शाह और उपेन्द्र कुशवाहा की बैठक नहीं होती है तो 17 तारीख की पटना में होने वाली रालोसपा की बैठक में उपेन्द्र कुशवाहा कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है, उपेन्द्र कुशवाहा नागमणि को आरजेडी से बातचीत के काम में लगा चुके हैं। लगातार लालू यादव और उनके बेटे तेजस्वी के साथ नागमणि की बात चल रही है। हालांकि अभी तक ये तय नहीं हुआ है कि आरजेडी में कितनी सीटें उनको मिलेंगी। सीट तो पाँच छः मिल सकती है जो उनकी मांग है, लेकिन कौन सीट मिलेगी इसको लेकर अभी भी पेच फंसा हुआ है, क्योंकि कई ऐसी सीटें हैं जिस पर नागमणि की और उपेन्द्र कुशवाहा की नज़र है। वो चाहते हैं कि वही सीट मिले। वैसे में आरजेडी वो सीट उनके लिए छोड़ेगी तभी बात आगे बढ़ेगी। तो अभी तक कुछ फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन इस बीच नागमणि ने बीजेपी को अल्टीमेटम दे दिया है। तो जाहिर है कि आजकल में जय छय हो जाना है, यानी उपेन्द्र कुशवाहा एनडीए के साथ बने रहेंगे या महागठबंधन के जाएंगे, सब कुछ तय हो जाएगा, क्योंकि पिछले दो महीने से लगातार हाई वोल्टेज ड्रामा चल रहा है उपेन्द्र कुशवाहा, बीजेपी और नीतीश कुमार के बीच। तो अब देखना यह है कि बीजेपी क्या फैसला लेती है, क्योंकि बीजेपी एक खबर हवा में उड़ा चुकी है कि जेडीयू के साथ सत्रह सत्रह सीटों पर वो चुनाव लड़ेगी, छह सीटें एलजेपी को दी जाएगी, यानी उपेन्द्र कुशवाहा के लिए बीजेपी में अब जगह नहीं है। लेकिन ये खबर का खंडन भी बीजेपी ने नहीं किया है अभी तक। इसका मतलब ये है कि खबर या तो बीजेपी ने खुद उड़ाया है या इस खबर में दम है तभी उसने खंडन नहीं किया, क्योंकि ये बड़ी खबर है, अगर सच नहीं है तो बीजेपी की तरफ से इसका कोई खंडन आना चाहिए था, लेकिन खंडन नहीं किया। इसका मतलब कि उपेन्द्र कुशवाहा पर दबाव बीजेपी भी बना चुकी है और उपेन्द्र कुशवाहा जबरदस्त दबाव में हैं। अब उनकी पार्टी में भी काफ़ी घमासान मचा हुआ है। उनके पार्टी के सांसद, एक सांसद हैं राम कुमार शर्मा, उन्होंने भी नीतीश कुमार से संपर्क साधना शुरू कर दिया है और वो खुलेआम कह रहे हैं कि एनडीए के साथ रहने के पक्ष में हैं। उनकी पार्टी के भगवान सिंह कुशवाहा हैं, वो भी एनडीए के साथ रहने के पक्ष में हैं, लेकिन नागमणि महागठबंधन के साथ जाने के शुरू से ही पक्षधर रहे हैं। तो अब उपेन्द्र कुशवाहा क्या फैसला लेते हैं, ये सत्रह तारीख की पटना में उनकी होने वाली बैठक में पता चलेगा। जो भी होगा हम आपके सामने सबसे पहले ताज़ा तरीन खबर लेकर हाजिर होंगे। आपको ये खबर अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।